अगर हमें भारत को भविश्य में सफलता के सिखरों तक ले जाना है तो हमें अतीत के संकुची इतना जरियों से भी आजाद होना पड़ेगा इसलिए आजादी के अमरितकान में देश ने गुलामी की मानसिक्ता के मुक्ति का प्राण फूंका है बीर बाल दिवस देश के उन पंच प्राणों के लिए प्राण वायू की तरह है साथियों इतनी कम उम्र में साब जादों के इस बलीदान में हमारे लिए एक और बड़ा उपड़ेश छिपा हुआ है आप उस दोर की कल्परा करिए आवरंग्जेब के आतन के खिलाब भारत को बदलने के उसके मनसुबा के खिलाब गुरुगोविन सी जी पहाड की तरक खड़े थे लेकिन जो रावर्ची साब और फतेशी साब जैसे कम उम्र के बालकों से आवरंग्जेब और उसकी सल्तनत की क्या दुश्मनी हो सकती थी दुन दिर्जोस बालकों को दिवार में जिन्दा चुनवाने जैसी दरीन की क्यों की गई वो इसलिए क्योंकि आवरंग्जेब और उसके लोग गुरु गोविन सींग के बच्चों का धर्म तलवार के दम पर बदलना चाहते थे जिस समाज में जिस रास्त में उसकी नई पीड़ी जो और जुल्म के आगे गुटने टेक देती है उसका आत्म विश्वास और भविश्य अपने आत्म मर जाता है लेकिन भारत के वो बेटे वो वीर भारत मौट से भी नहीं गबराए वो दिबार में जिन्दा चुन गए लेकिन उन्होंने उन आतताई मनसुमों को हमेशा के लिए दफन कर दिया यही किसी भी रास्त के समर्तिवा का सामर्त होता है युआ अपने साहत से समय की धारा को हमेशा के लिए मोड देता है इसी संकल्प शक्ति के साथ आज भारत की युआ पीडी भी बेश को नई उचाई पर ले जाने के लिए निकल पड़ी है और इसलिए अब 26 दिसम्बर को वीर बाल दिवस की भूमी का और भी एहम हो गई है है